मुझे एक रफे फर्माया कि हम और खाजा सहाब लखनोग पहुंचे साथ ही साथ तो खाजा सहाब ने मेरा विस्तर अपने सर पर रख लिया हाज़त ने मुझे फर्माया मौना शाव दुर्गणी साथ रहंतुला ने ने कि खादा सहाब ने मेरा विस्तर अपने सर पर रख लिया लखनों के पलेट फार्म पर छोड़ी देर में फोरन विस्तर से सर से विस्तर को उतार करते फोरन पुली को बना कर रख लिया और फरमाया कि हजरत CID लगी हुई है दिल तो यही चाहता था कि आपका सामान सर पर रख कर विस्तर ले चलों आप मेरे आलिम हैं गुदुर्ग हैं डिफ तो यही चाहता था मगर जोची मैं डिफ की करक्तर हूं और अंग्रेजों की हुकूमत ही फरमाया CID लगी हुई है हमारी इस वहदे के मनसर और मनसर के लिहाज से मेरा ये सर पर विस्तर रखना ये हुकूमत के नजदीक विया पायूब होगा और मेरी नोकरी खत्रें बढ़ जाए ही यहादा CID को देखकर फोरण जल्मे से पुली को गलाकर अपने सर का विस्तर रखना दिया यहां एक मसला मालू हुआ कि जिस तरीके से क्योंकि करक्तर को अपनी पोश्त और मोहते का ख्याल होता है कี่ कोई बात ऐसे नो हो जो उसके मनस्थ के खिलाफ हो ऐसी हादी खना का वी एक मनस्थ है और आलिमेगी की। اللہ تعالی اللہ معلوس히 رحمت اللہ علیہ کو جزائے خیر عطا فرمائے فرماتے ہیں کہ اللہ کا جو وعدہ ہے کہ ہم قرآن کو محفوظ کریں گے اور قرآن کی حفاظت ہمارے ذمہ ہیں اس سے پہلے کسی آسمانی کتاب کی حفاظت کا اللہ نے وعدہ نہیں فرمایا اللہ معلوس히 رحمت اللہ علیہ اس آیت کی تفسیر میں یہ قرآن ہم نے نازل کیا ہم اس کی حفاظت کریں گے اس کی تفسیریں فرماتے ہیں کہ اللہ تعالی نے इनल्लाह लन यहफज कुछ तुबस रमावियत तादगा मिनत तुराद वलिजीन वज्जीन वज्जीन अल्लाह आनुजी फूर्माते हैं ल्लाह तालाह ने बुरान से पहले इसी किताब की इसाथ का जिमा नहीं दिया था इसके लिए किताब मुहर्ण हो गई उसमें कभीया हों लेकिन तब ल्लाह हिब्द लुरान बेनफसे ही अल्लाह इसके मतवनी और इसके जिम्मेदार हुए पुरान की हिफादत के फकान अल्कुरान अव्वलन अखरत महफूदन अल्-आव्वल से आखिर तक महफूद है और फरमाते हैं फईन शेख अल्मुहीद एक नहायत हैवतनाक शेख बहुत बड़ा पगड़ा बंदा हुआ बड़ी थी लाड़ी हैवतनाक लुटगा यरा नुटतन फिर पुरान अगर पुरान भी एक नुटता बड़ दे जबर दरा सबड़ दे तो यरूट तो हुट अलेह सिव्यान तो एक बच्चा हमारा नौ साल का जो हाफिज पुरान होगा यरूट तो अलेह सिव्यान हमारा एक बच्चा उस पर रख कर देगा कि यह शेख तुम घरत पढ़ते हो उस शेख मुहित की हैवत नहीं उस पर आएगी एक बच्चा जो हाफिज पुरान है उस वरण टोग देगा तो अल्लह तो अल्लह ताला ने पुरान को तो फरमाया कि पुरान की हिफादत हम कहां करेंगे पहला को सिरी जुल्ड जो गहाते हैं मुफसरें तो वैना लहुला ह हम पुरान को अपने आउलिया की दिलों में महफूज करेंगे तो मालूमा जिनके शीनों में खुरान आगया वो अल्लह के आउलिया है लेकिन विनायत की डिग्री और पोस्ट कुर्शी तो मिल गई मगई मगर गिक्टी कलक्तर के लिए अगर उसको ये वहदा मिलता है तो उसे उस होते का इज़त का ख्याल भी रखना पड़ता है जैसे भाजा साब में फोरण अपना विष्टर सकता अपना विष्टर सकता विष्टर लेके बाहर तक अपनी कार पढ़ लेचे तो मालूमा अल्लह ताला ने बहुत अजीन निमत दी जिसको अल्लह ने पुरान का ह फैसला हो जाएगा उदूर फर्माते सल्लह लाव ताला वस्लम वजबत लहुम नार जिनकी एक जहन्नब कर फैसला होगा उनको वहाफिज के लिए कुछ शरायत होते हैं शर्त यह कि पुरान के हरान को हराम संचे हलाल को हलाल उसकर आमन भी करें तो इसलिए यह या अल्लह क्यात्ता है